नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Samsung Galaxy M thirty four five G. जैसे कि आपको पता होगा, सैमसंग के फोन में आप अलग अलग फॉन्ट स्टाइल को सेट कर सकते हो। अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, डिस्प्ले में, फॉन्ट साइज एंड स्टाइल में, फॉन्ट स्टाइल में, तो आप देखोगे यहाँ पे आपको मिलते हैं केवल तीन ही फॉन्ट स्टाइल। और आपको अगर अप्लाई करना हो तो आपको उस पर टैप करना है अप्लाई करने के लिए। इस तरीके से फॉन्ट्स अप्लाई हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको डाउनलोड करना हुआ कई सारे फॉन्ट्स को तो आपको डाउनलोड फॉन्ट्स पे टैप करना है। और अगर आप टैप करोगे टॉप फ्री पे तो आप देखोगे यहाँ पे आपको मिलते हैं केवल दो ही फ्री फॉन्ट। बाकी जो फॉन्ट्स है वो सारे पेड फॉन्ट्स है, मतलब कि उन्हें अप्लाई करने के लिए, उन्हें डाउनलोड करने के लिए आपको उन्हें परचेस करना होगा, खरीदना होगा, तभी आप उन्हें यूज कर पाओगे अपने फोन में। लेकिन हम देखने वाले कि आप किस तरीके से अपने फोन में जो पेड फॉन्ट्स है उन्हें डाउनलोड करके यूज कर सकते हो, और वो भी बिल्कुल फ्री में, बिना किसी पेमेंट के आप अपने फोन में six hundred plus paid fonts को यूज कर पाओगे, और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो इन सभी छह सौ फॉन्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको करना है केवल एक जिप फाइल को डाउनलोड। तो आपको एक लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आपको उस लिंक पे टैप करना है या आप उसे कॉपी कर सकते हो और इसे आपको पेस्ट करना है ब्राउजर में। तो सैमसंग इंटरनेट ब्राउजर जो है उस पर आपको इसे करना है पेस्ट, गो कीजिए। फिर आपको ऊपर में मिलेगा डाउनलोड का आइकन, आपको उस पर टैप करना है। फाइल का नाम है monofonts dot zip, one thirty three M B size है इस फाइल की। आपको करना है डाउनलोड एनीवे पे टैप। फाइल जो है डाउनलोड हो चुकी है, आपको जाना है डाउनलोड्स के फोल्डर में और यहाँ पे होगा मोनोफॉन्ट्स डॉट जिप, आपको इस पे टैप करना है। एक्सट्रैक्ट पे टैप कीजिए। पासवर्ड होगा E S Techno, small letter में आपको पासवर्ड को करना है एंटर और करिए एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट होने के बाद आपको मोनोफॉन्ट्स के फोल्डर पे लॉन्ग टैप करना है और इसे करना है मूव। ऊपर में लिखा होगा इंटरनल स्टोरेज, आपको इस पे टैप करना है और आपको यहाँ पे करना है मूव here. फिर आपको मोनोफॉन्ट्स के फोल्डर को ओपन करना है। इसमें होगा सबसे पहले मोनो फॉन्ट इंस्टॉलर, आपको इस पे टैप करके करना है इसे इंस्टॉल। फिर आपको इसे ओपन करना है, अलाउ कीजिए और मोनो जो है इसे ऑन कीजिए, बैक जाइए। आपके सभी छह सौ फॉन्ट्स यहाँ पे शो करेंगे, आप देख सकते हो प्रीव्यू के साथ कि अगर आप इस फॉन्ट्स को अप्लाई करोगे तो प्रीव्यू कैसा शो करेगा। आप प्रीव्यू के साथ इन फॉन्ट्स को देख सकते हो इस तरीके से। और इसमें आपको बीस कलर फॉन्ट्स भी मिल जाएंगे, तो आप अपने फोन में कलर फॉन्ट्स को भी यूज कर पाओगे बड़ी आसानी से, और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अगर आपको किसी भी फोन को अप्लाई करना हुआ तो आपको इस पर टैप करना है और करना है इंस्टॉल इस तरीके से।
आप फॉन्ट के नाम भी सर्च कर सकते हो, आपको सर्च पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च का भी ऑप्शन दिया गया है। तो अगर मान लेते हैं मुझे सर्च करना है रोजमेरी, तो आप देखोगे यहाँ पे रोजमेरी फॉन्ट शो कर रहा है। आप इस पे टैप करके इसे कर सकते हो इंस्टॉल। तो इस लिस्ट में आपको जितने भी फॉन्ट्स शो कर रहे हैं आप सभी को वन बाय वन कर सकते हो इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद अगर आपको इन्हें अप्लाई करना हुआ तो यहाँ पे लिखा होगा एक का आइकन, आपको इस पर टैप करना है। और आप देखोगे आपने जो भी फॉन्ट्स को इंस्टॉल किया है यहाँ पे शो होगा वो फॉन्ट। अगर आपको उसे अप्लाई करना हुआ तो इस तरीके से आपको उस पर टैप करना है अप्लाई करने के लिए। आप देखोगे जो फॉन्ट स्टाइल है आपके फोन में चेंज हो चुकी है। फिर आपको इस फॉन्ट की साइज कितनी रखनी है, इसे बोल्ड में रखना है कि बोल्ड में नहीं रखना है, तो आप जा सकते हो डिस्प्ले में, फॉन्ट में, और यहाँ पे होगा साइज। इसके अलावा आप बोल्ड यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। तो काफी आसान है किसी भी फॉन्ट को अप्लाई करना, बस आपको मोनो ए पी के को ओपन करना है, यहाँ से फॉन्ट्स को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जाना ए में और यहाँ पे शो करेंगे आपके सारे फॉन्ट्स जो आपने इंस्टॉल किए आपके फोन में। इस तरीके से आप उन्हें काफी आसानी से अप्लाई कर पाओगे अपने फोन में। और ये जो सारे फॉन्ट्स है पेड फॉन्ट्स है, लेकिन अब आप इन्हें यूज कर पाओगे बिल्कुल फ्री में। और मोनो फॉन्ट्स के इस लिस्ट में आपको मिलते हैं ट्वेंटी कलर फॉन्ट्स जो काफी शानदार है। आप उन्हें भी डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो अपने फोन में। इस तरीके से आप देखोगे ये है कलर फॉन्ट्स, तो कलर फॉन्ट्स भी आप अप्लाई कर पाओगे अपने सैमसंग के फोन में। और आपने जिन किसी फॉन्ट्स को इंस्टॉल किया है अगर आपको उसे करना है डिलीट तो आपको जाना है मोनो ए पी के में और यहाँ पे होगा इंस्टॉल का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए। जो भी फॉन्ट्स आपने इंस्टॉल किए यहाँ पे शो करेंगे। अगर आपको इनमें से किसी को भी डिलीट करना हुआ तो उस पर टैप कीजिए और कीजिए ओके। तो जो फॉन्ट होगा आपके फोन में से डिलीट हो जाएगा। हालांकि अगर आप चाहो तो आप उस सेम फॉन्ट को फिर से डाउनलोड कर सकते हो। आपको जाना है फॉन्ट्स में, उस फॉन्ट का नाम सर्च कीजिए और आप फिर से उसे कर सकते हो इंस्टॉल। और एंड में आपको करना है जिप फाइल को डिलीट, तो आपको जाना है माई फाइल्स में, डाउनलोड्स में, और यहाँ पे होगा मोनो फॉन्ट जिप, आपको इस पर लॉन्ग टैप करके इसे करना है डिलीट। बाकी आपको मोनो ए पी के और जो मोनो फॉन्ट्स का फोल्डर है जो हमने मूव किया था स्टोरेज में, ये रहा मोनो फॉन्ट्स, आपको दोनों को डिलीट नहीं करना है। तो इस तरीके से आप अपने Samsung Galaxy M thirty four five G में six hundred plus paid fonts को फ्री में यूज कर पाओगे, और वो भी काफी आसानी से इस तरीके से। दोस्तों तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।